इस शिक्षक दिवस पर आप सभी को हार्दिक बधाइयाँ, जो कि पाँच सितंबर को है। लेकिन ये आदेश मैं जो आपको बता रही हूँ, वो तीन सितंबर का है और शिक्षक हित में है। दिनांक पाँच सितंबर 2021 को शिक्षक दिवस के अवसर पर जनपदों में शिक्षक का सम्मान समारोह के आयोजन के संबंध में यह जिला निदेशक कार्यालय उत्तर प्रदेश लखनऊ से प्रेषित हुआ है और सेवा में समस्त मंडलीय सहायक निदेशक और समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी और समस्त खंड शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश के नाम है। इसमें अवगत कराना है कि दिनांक 5 सितंबर 2021 को महान शिक्षाविद एवं भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती के अवसर पर प्रत्येक वर्ष शिक्षक दिवस का आयोजन किया जाता है। इस अवसर पर प्रदेश के जनपदों में सभी विद्यालयों में उत्कृष्ट शिक्षकों का सम्मान समारोह आयोजित करने के निर्देश दिए गए हैं। तो तत्क्रम में दिनांक 5 सितंबर 21 को प्रत्येक जनपद में विभिन्न श्रेणी के पचहत्तर शिक्षकों का चयन कर अंग वस्त्र एवं प्रशस्ति पत्र प्रदान किया जाए और उन्हें सम्मानित किया जाए, जिसमें वित्त विहीन विद्यालयों का सम्यक प्रतिनिधित्व हो और जो मानक ध्यान में रखने हैं वो निम्न है। विगत वर्षों में विद्यालय का सामान्य शैक्षिक स्तर उत्कृष्ट रहा हो तथा शिक्षक एवं विद्यालय की जनपद में ख्याति अच्छी हो, शिक्षक का कार्य एवं व्यवहार उत्कृष्ट कोटि का हो। कोविड नाइन नाइन्टीन, यहाँ नाइन नहीं, नाइनटीन होना चाहिए, संक्रमण के दृष्टिगत लॉकडाउन अवधि में शिक्षक द्वारा ऑनलाइन पठन पाठन में उल्लेखनीय योगदान दिया गया हो। शिक्षक द्वारा सामुदायिक सहभागिता के माध्यम से विद्यालय की अवस्थापना सुविधाओं में उल्लेखनीय वृद्धि की गई हो। शिक्षक द्वारा विद्यालय में छात्र नामांकन में निरंतर वृद्धि की गई हो तथा विद्यालय में छात्र उपस्थिति अच्छी हो। शिक्षक द्वारा शिक्षा में तकनीक का प्रयोग किया जाता हो तथा ई पाठशाला जैसे कार्यक्रम हेतु आवश्यक अवस्थापना की उपलब्धता हो। शिक्षक द्वारा विद्यालय में पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों जैसे खेल, सांस्कृतिक, साहित्यिक एवं सामाजिक महत्व के मुद्दों पर आयोजन बहुत अच्छे ढंग से किया जाता हो। गत वर्ष 2020 में राज्य अध्यापक पुरस्कार 2019 हेतु चयनित तिहत्तर शिक्षकों को अवश्य सम्मानित किया जाए। तो ये आदेश आज ही पारित हुआ है। शिक्षक दिवस पर सम्मानित करने हेतु चयनित शिक्षक के कृतित्व, व्यक्तित्व एवं ख्याति आदि का भलीभांति परीक्षण अवश्य कर लिया जाए और यह भी सुनिश्चित किया जाए कि शिक्षक को विभाग अथवा माननीय उच्च न्यायालय द्वारा किसी प्रकार से दंडित ना किया गया हो तथा उनके विरुद्ध किसी माननीय न्यायालय में कोई आपराधिक वाद लंबित ना हो एवं वह आपराधिक पृष्ठभूमि के ना हो। उक्त के अतिरिक्त जनपद स्तर पर आयोजित होने वाले शिक्षक सम्मान समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में जनप्रतिनिधि या जिलाधिकारी को आमंत्रित किया जाए और उक्त निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित किया जाए। तो यह आदेश आज ही पारित हुआ है, जिसके प्रतिलिपि निम्न लोगों को भेजी गई है निम्न विभाग में।
इसके बाद एक जो और नया आदेश है वह है समस्त विद्यालय शिक्षण संस्थानों में स्वच्छता पखवाड़ा मनाए जाने के संबंध में। अभी कुछ दिन पहले ही एक आदेश आया था जिसमें स्वच्छता सप्ताह मनाने का आदेश था, वह भी हो है, इसमें दिखाऊंगी आपको। आज का जो आदेश है उसमें संयुक्त सचिव स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय के पत्र संख्या इतने दिनांक 12 अगस्त 2021 का संदर्भ ग्रहण करें, जिसके द्वारा 1 सितंबर 2019 से 15 सितंबर 2021 तक समस्त विद्यालयों शिक्षण संस्थानों में स्वच्छता पखवाड़ा मनाए जाने के संबंध में तिथिवार कार्यक्रमों का विवरण प्रेषित किया गया है। और ये तिथिवार कार्यक्रम इस प्रकार है, इस वीडियो में ये आप देख सकते हैं। एक को बुधवार को स्वच्छता शपथ दिवस, दो सितंबर को स्वच्छता जागरूकता दिवस और तीन सितंबर को सामुदायिक सहभागिता, फिर चार से पाँच सितंबर को ग्रीन स्कूल मुहिम, फिर छः और सात सितंबर को स्वच्छता प्रतिभागिता दिवस, स्वच्छता पर पेंटिंग, कविता, स्लोगन लेखन प्रतियोगिता एवं कोविड नाइन्टीन के संबंध में विद्यालयों का उत्तरदायित्व विषय पर पत्र, निबंध लेखन प्रतियोगिता का आयोजन। आठ सितंबर को हैंड वॉश दिवस मनाना है। नौ और दस सितंबर को व्यक्तिगत स्वच्छता दिवस, ग्यारह और बारह को स्वच्छ विद्यालय प्रदर्शनी दिवस और तेरह चौदह को स्वच्छता कार्यकलाप दिवस और पंद्रह सितंबर को पुरस्कार वितरण दिवस। तो ये पूरा कार्यक्रम निर्धारित कर दिया गया है स्वच्छता पखवाड़ा मनाने का, जो कि एक सितंबर से पंद्रह सितंबर तक चलने वाला है। इस संबंध में जनपद के समस्त विद्यालयों में कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन करते हुए स्वच्छता पखवाड़ा बनाने की समस्त गतिविधियां शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के पत्र संदर्भ पत्र दिनांक 12 अगस्त 2021 में दिए गए निर्देशों के अनुसार संपादित की जाए। भवदीय महानिदेशक अनामिका सिंह जी, स्कूल शिक्षा। तो ये था स्वच्छता पखवाड़ा बनाने का आदेश। इसके बाद वही आदेश के जिसके क्रम में ये आदेश आया है, इकतीस अगस्त का है, स्वच्छता पखवाड़ा मनाए जाने के संबंध में, जो कि लखनऊ से प्रेषित हुआ है। प्रेषक हैं कामता प्रसाद सिंह, संयुक्त सचिव उत्तर प्रदेश शासन और सेवा में महानिदेशक स्कूल शिक्षा के नाम ये इकतीस अगस्त को भेजा गया था कि 12 अगस्त 2021 के क्रम में ये आदेश उनके पास भेजा गया था और उसी के क्रम में आज एक नया आदेश अनामिका सिंह जी महानिदेशक जी के द्वारा जारी कर दिया गया है। अब देखते हैं नेक्स्ट। इसके अनुसार अंतर्जनपदीय स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत स्थानांतरित एवं कार्यभार ग्रहण करने वाले अध्यापकों में से छूटे हुए पारस्परिक अंतर्जनपदीय स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत जनपद में कार्यभार ग्रहण करने वाले अध्यापकों के विद्यालय आवंटन हेतु सूचना उपलब्ध कराने के संबंध में इस विषय में ये कहने ग्रहण करने का कष्ट करें कि जिसके द्वारा अंतर्जनपदीय स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत स्थानांतरित एवं कार्यभार ग्रहण करने वाले अध्यापकों में से छूटे हुए तथा पारस्परिक अंतर्जनपदीय स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत जनपद में कार्यभार ग्रहण करने वाले अध्यापकों के विद्यालय आवंटन हेतु सूचनाएँ दिनांक तीन सितंबर तक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए थे। उक्त के क्रम में जनपद आगरा, अंबेडकर नगर, अमरोहा और काफ़ी जनपद दिए गए हैं। इनके द्वारा ही समस्त सूचनाएँ उपलब्ध कराई गई हैं और शेष जनपद द्वारा सूचनाएँ उपलब्ध नहीं कराई गई हैं। तो ये निर्देशित किया जाता है कि सूचनाएँ चार सितंबर को सायं चार बजे तक हर हाल में हार्ड कॉपी एवं एक्सेल शीट में परिषद की ईमेल साइट पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। तो ये था तीसरा आदेश आज शाम का। इसके बाद ये चौथा आदेश देख लेते हैं कि ये है राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ का। सेवा में प्राचार्य उप शिक्षा निदेशक, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, जिला विद्यालय निरीक्षक, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। भारत सरकार द्वारा सात सितंबर 21 से सत्रह सितंबर 21 तक दस दिवसीय शिक्षक पर्व कॉन्क्लेव वेबिनार में प्रतिभाग के संबंध में। तो ये महोदय आपको उपयुक्त उपर्युक्त विषयक भारत सरकार का पत्र संख्या इतने दिनांक एक नौ इक्कीस के प्रति जो संलग्न है का संदर्भ ग्रहण करें। उक्त पत्र के द्वारा ये अवगत कराया गया है कि भारत सरकार द्वारा सात सितंबर से ग्यारह सितंबर एवं तेरह सितंबर से सत्रह सितंबर 2021 तक दस दिवसीय शिक्षक पर्व कॉन्क्लेव वेबिनार आयोजन वर्चुअल मोड में किया जाएगा। इस वर्ष शिक्षक पर्व की थीम है quality and sustainable school, learning from the schools in India. उक्त वेबिनार का उद्घाटन दिनांक सात सितंबर को पूर्वाह्न ग्यारह से पौने दो बजे अपराह्न तक आयोजित है। इस अवसर पर माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार द्वारा उद्घाटन सत्र में प्रातः ग्यारह बजे से उद्बोधन किया जाएगा। शेष नौ दिन वेबिनार का समय दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक। प्रत्येक दिवस का विषय एवं वक्ता का नाम पत्र के साथ संलग्न कार्यक्रम में उल्लिखित है। भारत सरकार का उपरोक्त संदर्भित पत्र एक सितंबर 2021 के प्रति संलग्न कर इस निर्देश के साथ प्रेषित की गई है। ये प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, जिला विद्यालय निरीक्षक तथा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा उक्त वेबिनार में प्रतिभाग किया जाए। प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान द्वारा संस्थान के संकाय सदस्यों को वेबिनार में इस निर्देश के साथ प्रतिभाग हेतु निर्देशित किया जाए कि वे वेबिनार के प्रतिदिन आयोजित सत्र के विषय के सापेक्ष नई शिक्षा नीति 2020 के क्रियान्वयन हेतु सुझाव एवं रोड मैप तैयार करें। जनपद के राष्ट्रीय एवं राज्य स्तर पर पुरस्कार प्राप्त प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापकों, शिक्षकों एस में आयोजित विभिन्न प्रतियोगिताओं में चयनित शिक्षकों, जनपद स्तर पर आयोजित प्रतियोगिताओं में प्रतिभाग करने वाले शिक्षकों को उक्त शैक्षिक पर्व में प्रतिभाग करने हेतु निर्देशित किया जाए। शैक्षिक गुणवत्ता संवर्धन हेतु योगदान देने वाले प्रधानाध्यापकों तथा शिक्षकों को भी उक्त वेबिनार में प्रतिभाग करने हेतु निर्देशित किया जाए। वेबिनार का लिंक दिया गया है। आदेश है इसमें कि समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के नाम है ये कि पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार के पत्र के क्रम में अखिल भारतीय निबंध लेखन प्रतियोगिता आयोजित किए जाने के संबंध में। तो ये दिनांक उन्नीस आठ इक्कीस का पत्र है जो पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार के पत्र के क्रम में अखिल भारतीय निबंध लेखन प्रतियोगिता तीस सितंबर इक्कीस तक आयोजित किए जाने के संबंध में है। उक्त के संबंध में अवगत कराना है कि जूनियर वर्ग के कक्षा आठ के छात्रों द्वारा निम्न बिंदुओं पर 500 से 800 शब्दों के बीच निबंध लेखन किया जाना है। पहला है principles of reduce, reuse, recycle in plastic waste management. दूसरा बिंदु है innovative ideas for zero plastic waste school events. तीसरा है reducing the impacts of single use plastic products through alternative products. उपर्युक्त के दृष्टिगत 20 सितंबर तक स्कूल स्तर पर निबंध लेखन प्रतियोगिता संपन्न कराई जाएगी। एक विद्यालय स्तर पर प्रथम तीन निबंध को ब्लॉक पर प्रेषित किया जाएगा। खंड शिक्षा अधिकारी द्वारा ब्लॉक की संकलित सूचना तेईस सितंबर तक जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को भेजी जाएगी और तीस सितंबर तक जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा जनपदीय समिति के समक्ष प्रस्तुत करते हुए चयनित निबंध को राज्य स्तरीय समिति को प्रेषित करेंगे। और मूल्यांकन के मानक निम्न है। पहला है सेंट्रल थीम, फिर है coherence and organisation in structure, और देन थर्ड है क्रिएटिविटी एंड इनोवेशन, और फोर्थ है clarity in language expressions and style. उपर्युक्त के संबंध में आपको पुनः निर्देशित किया जाता है कि इस कार्यालय के पत्र दिनांक तेरह अगस्त 2021 के साथ भारत सरकार के पत्र दिनांक 18 जून 2021 में दिए गए निर्देशों के क्रम में जनपद स्तर पर कार्य योजना बनाते हुए तत्काल अधिक से अधिक छात्रों को निबंध लेखन प्रतियोगिता में भाग लेने हेतु प्रेरित किया जाए, जिससे बच्चों में सिंगल यूज़ प्लास्टिक के प्रति जागरूकता आ सके और वे पर्यावरण के प्रति सजग हो सके।